हाय फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। ईयर की शुरुआत में ही हम 95% मार्क्स लेने का ऑब्जेक्टिव बना लेते हैं, पर जब एग्ज़ाम का टाइम आता है तो हमें रियलाइज़ होता है कि हमारे मार्क्स 95% से कम आएंगे। कभी-कभी तो हम सिर्फ पास होकर ही संतुष्ट हो जाते हैं। हम ऐसी क्या गलती करते हैं कि साल के शुरुआत से साल के एंड तक पहुंचते-पहुंचते हम अपने ऑब्जेक्टिव को पूरा नहीं कर पाते। गलती नंबर वन, हम सब्जेक्ट को समझने से ज़्यादा याद करने में टाइम लगाते हैं, मीन्स क्रैमिंग करने लगते हैं। गलती नंबर दो, डेली वर्क कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। गलती नंबर तीन, खुद को ऑर्गेनाइज नहीं रख पाते हैं। गलती नंबर चार, काफ़ी बार एक सब्जेक्ट को ज़्यादा और अदर सब्जेक्ट को कम टाइम देने लगते हैं। अल्टीमेटली कहें टाइम मैनेज नहीं कर पाते हैं और इन सब के अलावा एग्ज़ाम को टाइम पर पूरा नहीं कर पाते हैं। इन सभी प्रॉब्लम का सलूशन समझने से पहले हमें कुछ बातों को शुरू से ही ध्यान में रखना चाहिए। आप टॉपिक्स को समझने के लिए एक ही बुक को फॉलो करें, एक से ज़्यादा बुक को फॉलो ना करें। अगर ऐसा नहीं करते तो आपको सिलेबस कंप्लीट करने के बाद रिवीजन करने में प्रॉब्लम्स होंगी। अपने आप को ऑर्गेनाइज्ड रखें, मीन्स हर सब्जेक्ट को प्री डिसाइडेड मिनिमम टाइम जरूर दें। लाइफ वैल्यूएबल है, स्टडी इंपॉर्टेंट है, पर इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप इंजॉयमेंट करना छोड़ दें। लाइफ में फन का भी अपना ही इंपॉर्टेंस है, इसलिए फन को भी टाइम दें। ये बिल्कुल ना भूलें कि फन की वजह से आप सब्जेक्ट का सेक्रीफाइस ना करें। ये आम बात है कि हम किसी फंक्शन को अटेंड करने की एक्साइटमेंट में फंक्शन से पहले ही स्टडी करना छोड़ देते हैं। इन सभी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन करने के लिए मेरी बताई हुई टिप्स को फॉलो करें। टिप नंबर वन, टाइम टेबल बनाएं। Tip number two, practical subject और थ्योरेटिकल सब्जेक्ट को अलग-अलग टाइम दें। जैसे अगर आपके पास प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो उसे मॉर्निंग टाइम दे रहे हैं तो थ्योरेटिकल सब्जेक्ट को इवनिंग टाइम दे, या फिर वाइस वर्सा भी कर सकते हैं। टिप नंबर थ्री, अपने फ्रेंड्स के साथ या टीचर्स के साथ टॉपिक को डिस्कशन करें, जिससे आपकी सब्जेक्टिव नॉलेज बढ़ेगी और स्ट्रांग होगी। आप सब्जेक्ट को ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। Tip number four, practical subject जैसे कि अकाउंटेंसी, मैथ्स, फिजिक्स, इनको हमेशा लिख कर करने की कोशिश करें। आप इन सब्जेक्ट को रीड ना करें। Tip number five, self study is the most important. Self study हमेशा करें, खुद को टाइम दें। जब आपका टीचर आपको पढ़ा रहा है तो वो आपके लिए स्टडी जरूर है, बट ये सेल्फ स्टडी नहीं है। खुद को अलग से टाइम दें आपके स्कूल टाइम और ट्यूशन टाइम के अलावा। टिप नंबर सिक्स, डेली का काम डेली करें। अगर किसी वजह से एक दिन काम पूरा नहीं हो पाता है तो पहले आज का काम करें, फिर जो कल रह गया था उस काम को कंप्लीट करें। जब भी आप स्टडी कर रहे हैं, जो भी आप स्टडी कर रहे हैं, उसके आप बुलेट पॉइंट्स ज़रूर बनाएं। मीन्स जब अगर आप साल के एंड में आप रिवीजन करेंगे, आपको पूरा कंप्लीट पढ़ने की ज़रूरत ना रहे, आप सिर्फ उन बुलेट पॉइंट्स को पढ़कर पूरे चैप्टर को जल्दी से रिवाइज कर पाएँ। साल के एंड में जब आप एग्ज़ाम के लिए एग्जामिनेशन हॉल में पहुंचेंगे तो आप पहले से ज़्यादा कॉन्फिडेंस महसूस करेंगे। If you follow these tips, आपको 95% मार्क्स लेने से कोई नहीं रोक पाएगा। Thank you friends, फिर मिलते हैं।